गाई सबसे पहले आप ये तस्बीर देखिए आपको ये एक बंदर के चेहरे की तरहे लग रहा होगा पर असल में ये एक फूल है जो की हमारे भारत में नहीं पाया जाता इसलिए इसके बारे में बहुत से लोग नहीं जानते तो आज की इस वीडियो में हम आपको इस अजी गरीब बातें बताने बाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों आपका एक बार फिरसे फैक्टी नॉलिज की वीडियो पर स्वागत है काईस दरासल जैसे ये फूल दिखता है ठीक उसी तरह ही इसका नाम मंकी औरकेड है जो कि औरकेड प्रजाती का एक बहुती खूपसूरत फूल है इस पूल का असली नाम ड्रेकुला ओर्किड है पर इसकी फूल की बनावट कुछ इस तरही की है जिसको देखने पर ये बंदर की आकार जैसा लगता है और इसी बज़े से फ्लॉबर को मंकी फ्लॉबर भी कहा जाता है बहीं इस पूल का बैग्यानिक नाम ड्रेकुला सीमिया है पूरी दुनिया में मंकी ओर्किड केवल एक्वाडोर कोलंबिया और पेरू के पहाडी छेत्रों में पाया जाता है जो समुद्र से लगबग 1000 से 2000 मीटर की उचाई पर मिलते हैं ये पूल सभी मौसमों में खिलता है जिसमें से तेज नारंगी जैसी खुस्बू आती है इस पूल की दुनिया भर में 130 के करीब प्रजातियां है मंकी ओर्किड की लाइब बहुत ही जादा होती है ये लगबग 20 साल तक जीवित रहते हैं मंकी फ्लॉबर 7 साल के बाद फूल देना सुरू करता है और जब तक की ये खत्म नहीं होता तब तक वो फूल ही देता रहत है बहीं मंकी फ्लॉबर को उगाने के लिए 13 से 20 सेलसियस के बीच के तापमान की जरूरत पड़ती है और इसी कारण से ये हमारे भारत में नहीं पाया जाता गाईस आपको इस फूल के बारे में जानकर कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही अमेज झाल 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 झाल